Hello students, class seventh English medium. So हमने चैप्टर फर्स्ट की एक्सरसाइज 1.1 स्टार्ट करी हुई थी, तो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर फाइव तक कर लिए थे, तो अब हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है, Rita goes twenty kilometre towards east from a point A to the point B. Rita कोई लड़की है तो वो ट्वेंटी किलोमीटर ईस्ट डायरेक्शन की तरफ जा रही है, ठीक है, किसी एक पॉइंट से वो ईस्ट डायरेक्शन की तरफ जा रही है और उस पॉइंट को ए नाम दिया है और वो पॉइंट बी की तरफ जा रही है और पॉइंट बी ईस्ट वाली डायरेक्शन में है, ठीक है। जैसे देखो यहाँ पे वो लड़की है रीटा और वो ईस्ट, इधर ईस्ट डायरेक्शन है, तो वो इस ए पॉइंट से बी पॉइंट पर जा रही है, ठीक है। From B she moves thirty kilometre west along the same road. तो पहले तो रीटा इस ए पॉइंट से बी पॉइंट तक गई, कितना, बीस किलोमीटर गई, तो ए से बी रीटा गई है ट्वेंटी किलोमीटर। फिर बी पर वो पहुँच गई, from B she moves thirty kilometre west along the same road. अब वो बी पे पहुँच गई है रीटा, अब वो वापस वेस्ट की तरफ चल रही है और सी पॉइंट पर पहुँच जाती है और कितना डिस्टेंस चलती है, she moves thirty kilometre. तो बी पॉइंट पे पहुँचने के बाद वो वेस्ट की तरफ चलती है और सी पॉइंट पर पहुँच जाती है और कितना किलोमीटर चलती है इस या बी से सी तक, थर्टी किलोमीटर चल रही है, ठीक है। फिर कह रहा है कि if the distance towards east is represented by a positive integer, अगर जो डिस्टेंस ईस्ट की तरफ वो गई, यानी ये जो बीस किलोमीटर वो चली थी ट्वेंटी किलोमीटर, ये एक पॉजिटिव इंटीजर से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो how will you represent the distance travelled towards west. तो आप जो ये वेस्ट की तरफ गई थर्टी किलोमीटर, इसको कैसे इंटीजर से रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो अगर मान लो इधर पॉजिटिव है तो इधर की साइड हमें पता है जीरो के इधर जब हम चलते हैं राइट हैंड साइड तो सारे पॉजिटिव इंटीजर आते हैं और इधर की साइड लेफ्ट साइड चलते हैं तो सारे नेगेटिव इंटीजर्स आते हैं। तो अगर ईस्ट की तरफ जो ट्वेंटी किलोमीटर है उसको पॉजिटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्वेश्चन में जैसे कह रहा है कि if the distance towards east is represented by a positive integer, तो ईस्ट की तरफ जो डिस्टेंस है उसको पॉजिटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट कर रहा है, तो अगर तो वेस्ट की तरफ जो डिस्टेंस चला है उसने थर्टी किलोमीटर, उसको आप कौन से इंटीजर से रिप्रेजेंट करेंगे, तो उसको हम नेगेटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, तो फिर कह रहा है कि by which integer will you represent her final position from A, तो उसकी, अ, फाइनल पोजी-, ए के बाद उसकी जो फाइनल पोजीशन है उसको आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो देखो डिस्टेंस उसने ए से बी तक कितना ट्रेवल किया, distance from A to B twenty kilometre, और फिर डिस्टेंस उसने बी से सी पर कितना ट्रेवल किया, थर्टी किलोमीटर ठीक है? तो हमें फिर उसकी फाइनल पोजीशन बचा, बतानी है ए से। वो यहाँ से चली, पहले बी पे गई, फिर बी से वो वापस सी पे गई। तो यानी वो स्टार्ट उसने यहाँ से किया था और एंड उसका सी पे हुआ। तो ए से सी के बीच में हम उसका कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, उसका डिस्टेंस तो हम क्या करेंगे, ये तो हमारा पॉजिटिव इंटीजर था, अभी हमने बोला कि जो ईस्ट की तरफ़ जा रही है उसको हम पॉजिटिव इंटीजर से रिप्रेजेंट करेंगे। तो ये पॉजिटिव ट्वेंटी किलोमीटर और ये वापस आ रही है ये नेगेटिव थर्टी किलोमीटर। ठीक है, फिर ये प्लस का, ये minus, plus minus minus, thirty में से ट्वेंटी गया टेन, और दोनों में से थर्टी और ट्वेंटी में से बड़ी डिजिट थर्टी, थर्टी के आगे माइनस तो माइनस टेन किलोमीटर। तो उसका हम final Rita is at final position from A to C को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, माइनस टेन से हम उसको रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन, कह रहा है कि in a magic square each row column and diagonal have the same sum, check which of the following is a magic square. तो मैजिक स्क्वायर किसको बोलेंगे, जिसमें उसकी सारी जो रो है, सारे कॉलम और सारे डायगोनल, उनका जब हम सम करें, उनको जब हम जोड़ें तो वो सारे उनका सॉल्व करके आंसर है वो सेम आएगा। ठीक है, तो हमें बताना है, दो हमें स्क्वायर दे रखे हैं कि उनमें से कौन सा जो है वो मैजिक स्क्वायर है। ठीक है, तो ये देखो फर्स्ट हमें ये स्क्वायर दे रखा है, तो क्या कह रहा है कि मैजिक स्क्वायर कौन सा होगा, ये जो है ना देखो ये इधर की साइड जो लाइन है ये सारी क्या है, इसकी रोज हैं, इनको क्या बोलते हैं रो। इस ये फर्स्ट रो, ये सेकंड रो, ये थर्ड रो, और ये जो ऐसे हैं ये फर्स्ट सेकंड थर्ड, इनको हम बोलते हैं कॉलम। ये इधर वाली को हम बोलेंगे रो, और जो ये अप टू डाउन आ रही है इसको क्या बोलेंगे, कॉलम। ठीक है, तो ये जो तीन रो हैं इसकी, ये फर्स्ट रो, ये सेकंड रो, ये थर्ड रो, और कॉलम कितने हैं, ये फर्स्ट कॉलम, ये सेकंड कॉलम, ये थर्ड कॉलम। ठीक है, और डायगोनल किसको बोलेंगे, ये जो ऐसे इधर टेढ़ा जो कोने से कोने मिल रहे हैं ना ये, तो दो इसके क्या है डायगोनल्स। तो जो इसके तीन रो बन रही है, इन तीनों रो के जो डिजिट्स हैं उसका जब हम सम करेंगे तो जो आएगा, कॉलम्स का सम करेंगे तो जो आंसर आएगा, और डायगोनल्स का सम करेंगे, वो सारे अगर इक्वल आ जाएँगे ना आंसर, तो फिर हम कहेंगे कि हाँ ये एक मैजिक स्क्वायर है, और इक्वल नहीं आएगा तो हम क्या कहेंगे, this is not a magic square, तो ये मैजिक स्क्वायर नहीं है। ठीक है, तो अब हमें इसको सॉल्व करके देखना पड़ेगा सारे को। तो देखो सबसे पहले हम रोज को सॉल्व करते हैं, टेकिंग रो।
तो देखो फ़र्स्ट रो के डिजिट्स का हम सम करते हैं। तो फ़र्स्ट रो में क्या क्या है? फाइव माइनस वन और माइनस फोर। तो हम लिखेंगे five plus minus one plus तीसरी डिजिट है माइनस फोर। तो five plus minus minus one plus minus minus और ये फोर। फिर देखो ये फाइव, ये माइनस माइनस प्लस, तो फोर और वन प्लस करके कितना आएगा? फाइव। और फोर और वन में से बड़ी डिजिट फोर, फोर के आगे माइनस का साइन इसलिए माइनस का साइन। अब ये प्लस फाइव का माइनस फाइव का प्लस माइनस माइनस, तो इनका माइनस करना है। तो फाइव में से फाइव जाएगा तो क्या आ जाएगा? जीरो। ठीक है, तो फ़र्स्ट रो का हमने सम किया तो क्या आ गया? जीरो। अब हम करते हैं सेकंड रो का। तो देखो सेकंड रो में क्या है? माइनस फाइव, माइनस टू और सेवन। तो minus five plus minus two और प्लस सेवन। ठीक है, तो देखो plus five plus minus minus two और प्लस सेवन। ठीक है, अब देखो अगर तीन डिजिट होती है तो उसको कैसे सोल्व करोगे? पहली दो डिजिट्स को सोल्व कर लो, जो उसका आंसर आए फिर उसको तीसरी डिजिट के साथ सोल्व कर लो। ठीक है, तो ये पहली दो डिजिट देखो माइनस माइनस प्लस फाइव और टू को प्लस करेंगे तो सेवन, और फाइव और टू में से बड़ी डिजिट कौन सी है? फाइव, उसके आगे है माइनस का साइन, तो माइनस का सेवन। अब उतार लेंगे थर्ड डिजिट, प्लस का सेवन। अब माइनस प्लस माइनस सेवन में सेवन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा? जीरो। ठीक है, अब हम करते हैं थर्ड रो। थर्ड रो में क्या क्या है हमारे पास? जीरो, थ्री और माइनस थ्री। तो zero plus three plus minus three, तो zero plus three plus minus minus zero में थ्री ऐड करेंगे तो थ्री, फिर माइनस थ्री उतार लेंगे, ये प्लस का थ्री, ये माइनस का थ्री, प्लस माइनस माइनस, तो थ्री में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा? जीरो। ठीक है, तो रो के हमने तीनों रो का सम करके देखा तो सबका आंसर जीरो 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 आ गया। ठीक है, रोज का हो गया है। अब हम करेंगे कॉलम्स का, टेकिंग कॉलम। तो कॉलम में देखो फर्स्ट कॉलम का करते हैं। फर्स्ट कॉलम क्या है? फाइव माइनस फाइव और zero, five plus minus five plus zero. इसको सॉल्व खुद करके देखना है आपको। सेकंड कॉलम का सेकंड कॉलम में क्या क्या डिजिट्स हैं? माइनस वन, माइनस टू और थ्री। तो माइनस वन, माइनस टू और प्लस का थ्री, इसको भी खुद सॉल्व करना है। थर्ड कॉलम, थर्ड कॉलम में है माइनस फोर, सेवन और minus three. Minus four plus seven plus minus three, इसको भी सॉल्व करके देखना है। फिर डायगोनल्स, टेकिंग डायगोनल्स, तो फर्स्ट डायगोनल करेंगे हम। तो फर्स्ट डायगोनल में क्या क्या डिजिट्स हैं? फाइव, माइनस टू और minus three. Five plus minus two plus minus three, इसको सॉल्व करके देखना है। Five plus minus two plus minus three. Second diagonal, second है इधर वाला, माइनस फोर, माइनस टू और जीरो, तो माइनस फोर, माइनस टू और जीरो, इसको भी खुद सॉल्व करना है। तो ये सारे सॉल्व करके देखना और ये दोनों सॉल्व करके देखना, और ये तीनों तो कर दिए हैं मैंने सॉल्व रोज वाले, तो इन तीनों का आंसर जीरो जीरो आया। अगर इन सब का आंसर भी जीरो जीरो आ जाएगा तो हम कहेंगे कि yes it is a magic square. और अगर किसी एक का भी आंसर अलग आया तो मतलब this is not a magic square. ठीक है, तो ऐसे ही टाइप का एक दूसरा, अ, पार्ट है इसका, इसमें भी सारे रोज सोल्व करके देखने हैं, सम करके देखने हैं, सारे तीनों कॉलम्स सोल्व करके देखने हैं और दोनों डायगोनल सोल्व करके देखने हैं। ठीक है, अगर सबका आंसर सेम आ जाता है तो मतलब ये एक मैजिक स्क्वायर है, और सबका आंसर सेम नहीं आता है तो मैजिक स्क्वायर नहीं है। ठीक है, तो ये करके देखना है। इससे नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में।